Hello friends, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर जितने भी मामले हो रहे हैं, जो भी अपडेट हो रही है, आपको सबसे सटीक अपडेट दी जा रही है। तो आज हम लोगों की डेट है तेरह जुलाई। तेरह जुलाई को लेकर कुछ मामले सुप्रीम कोर्ट में सुने जाने थे, इनको लेकर हमने आपको पहले इन्फॉर्म किया था और आज इनकी सुनवाई नहीं हुई। सबसे पहले जानेंगे कौन कौन से मामले हैं, फिर बताएँगे क्यों सुनवाई नहीं हुई। इसके पहले आपको बता दें दोस्तों, मेन सुनवाई पंद्रह जुलाई को होनी है और उसकी सटीक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद सोलह जुलाई से आपकी सुपर टेट 2020 की पूरी अच्छे से तैयारी होगी, सीटेट 2020 की तैयारी होगी और यूपी टेट की तैयारी होगी। इन सभी की तैयारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दोस्तों किन मामलों की आज सुनवाई होने वाली थी। तो उसमें एक मुद्दा था आपका बाईस हज़ार सीट जोड़ने का, दूसरा मुद्दा था आंसर की का मुद्दा। आंसर की मामले में में ऋषभ मिश्रा नाम से एक याचिका डाली गई थी, उसकी भी आज सुनवाई की डेट लगी थी। इसके अलावा कट ऑफ मुद्दा था। तो इन तीन मुद्दों पर आज सुनवाई होने की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन दोस्तों जो सुनवाई है वो कोर्ट में आज नहीं हो सकी और यू यू ललित जी ने जो भी आपके मामले थे उसमें आंसर की के मुद्दे को लेकर के जो पुराने ऑर्डर थे, जो पुराने आदेश थे, उनके आधार पर एक बार फिर से इस मुद्दे को खारिज कर दिया है। यानी कि हम पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि आंसर की का जो कोई भी मुद्दा वो सुप्रीम कोर्ट में अब नहीं अटकाया जा सकता है, जो कि हमारा मेन मुद्दा था तीन जून की जो आपकी ज्वाइनिंग की जो काउंसलिंग की डेट थी उसको रोकने का सबसे बड़ा मुद्दा कोई था तो वो आंसर की का ही मुद्दा था। लेकिन अब इससे कोई भी मामला नहीं रुकेगा, इसे पूरी तरह से खारिज कर दिया गया है। अब आगे बात करते हैं तो बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए और एक मामला था और दूसरा कटाव को लेकर था। इन सभी को पंद्रह जुलाई को जो मेन बहस है उसके साथ टैग कर दिया गया, यानी कि अब जितने भी मेन मामले आपके, चाहे वो शिक्षा मित्रों को लेकर के जो अलग से लिस्ट बनाई जा रही है उनका मामला हो या सैंतीस हज़ार पदों को रोकने का मामला हो या कटाफ कम करने या बढ़ाने का मामला हो या बाईस हज़ार सीटों का मामला हो, जो कि मेन मुद्दे हैं, सबसे बड़े मुद्दे हैं, इन सभी की जो सुनवाई होगी आपकी पंद्रह जुलाई को होगी, यानी कि परसों इन सब की सुनवाई होगी, जो एक तरीके से महासंग्राम होगा। इन सभी की सुनवाई को लेकर अलग-अलग पक्षों ने अपने वकील रखे हैं, अलग-अलग तरीके से बात रखने का सबको मौका मिलेगा, क्योंकि सबने अपनी तरफ से आईए डाल रखी हैं और मॉडिफिकेशन अपील भी डाल रखी हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपका पंद्रह जुलाई को पूरी तरह से केस फाइनल हो जाएगा अगर ठीक समय पर सुनवाई प्रारंभ होती है, क्योंकि मामला पूरी तरह से ऑनलाइन वर्चुअल कोर्ट में सुना जा रहा है, तो वहाँ जज साहब को पूरी पावर होती है कि वो किसको म्यूट कर सकते हैं, किसको सुनना चाहेंगे। मेन जो है वो सरकार किस प्रकार से अपना पक्ष रखती है, इसको लेकर ट्विटर पर अभियान चलाए जा रहे हैं सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता जी को कोर्ट में पहुंचाने के लिए। उम्मीद करते हैं वो सरकार की तरफ से पक्ष रखने के लिए जरूर जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों एक खबर और आ रही है जिसके अनुसार शिक्षा मित्रों के जो भी चालीस पैंतालीस पर पास लोग हैं, जो भी कैंडिडेट्स हैं, उनके रोल नंबर के साथ पूरा डाटा कल तक कोर्ट में सबमिट करने के लिए कहा गया है। चौदह तारीख तक रोल नंबर के साथ पूरा डाटा मांगा गया है। तो इसको लेकर बताया जा सकता है कि आगे क्या होगा, ये भी कुछ भी क्लियर नहीं है। हम लोग सिर्फ उम्मीद कर सकते हैं कि पंद्रह जुलाई को आपका पूरा मामला क्लियर हो जाएगा और यही सही भी है, क्योंकि यू ललित जी की बेंच में केस लगा हुआ है और आगे ज़्यादा मामला फंसाने के ज़्यादा चांसेस नहीं है। अब देखना होगा सरकार किस तरीके से अपना पक्ष रखती है, क्योंकि सरकार का अपना सही ढंग से पक्ष रखना बहुत ही ज़रूरी है इस भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए। इसके बाद ही आगे की भर्ती प्रक्रियाएं आएंगी, उनमें आप लोग अप्लाई करेंगे तो उनकी तैयारी आपकी सोलह तारीख से प्रारंभ होगी। अगर आप लोग कोई भी क्वेश्चन वगैरह पूछना चाहते हैं कमेंट ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे दिया गया है, वहां पर आप लोग टेलीग्राम से भी हमसे जुड़ सकते हैं और पूरी आपकी हंड्रेड परसेंट अच्छे ढंग से तैयारी सुपर टेट की सोलह जून से सोलह जुलाई से प्रारंभ कर दी जाएगी। आप लोग भी अच्छे मन से तैयारी करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।